आप पिभीशन की सरणागती और उसके बाद अंगज रावन संबाद लक्षमर सक्टी और ददपस्टाथ कुम्ह करल का बद दिखाया जाएगा आपको प्रपया सांती बनाए रखें और भारी से भारी संख्या में आकर के कलाकारों का उस्सायगर बर्धन करें आर्थी होने जा रही है और उसके बाद तुरंट लीला चुरू होगी धन्यवाद आवज से चलके मिठला में लुटाने चार आए हैं आवज से चलके मिठला में लुटाने चार आए हैं आवज से चलके मिठला में लुटाने चार आए हैं सजे सहरे में से चलके मिठला में लुटाने चार आए हैं प्रमर से काली काली बिखेरी मुघरे वारी अलकोपल प्रमर से काली काली बिखेरी मुघर वारी अलकोपल भागुघर वारी अलकोपल शचाव शहरा से शचाव शहरा से मौरी की शयले दिल दाज आए हैं प्रता शहरात मौरी की फैयले दिदार आए है अवस्ते आज मिखेला में लुचाने चारे आए है नुचाने चारे आए है प्रता शहरा फिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत में मन भूला भूला तिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला तिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला तिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला तिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला तिरे जगत में नाना परने अतुल बले बानर भाद भरूत हमेरे लगाए गेतो ना किसोर गोर सा मेरो सलो होना पूले चुने से फूले बगिया मैं देख रहो पूले चुने से फूले बगिया मैं देख रहो पूले चुने से फूले बगिया मैं देख रहो हाति मले रहे दोना हाति मले रहे दोना किसोर गोर सा मेरो सलो होना आत्म लए लेखे दोना शूर गौर सा मेरो सनोना मरी लगाए गए दोना शूर गौर सा मेरो सनोना पुर्वक जोंके से घुघच पच पच उर्वो पुर्वक जोंके से घुघच पच उर्वो पुर्वक जोंके से घुघच पच उर्वो आत्म लेखे दोना शूर गौर सा मेरो सनोना मरी लगाए गए दोना शूर गौर सा मेरो सनोना का है कहाँ कशू कहात बलेना का है कहाँ कशू कहात बलेना मरी लगाए गए दोना कि शूर गौर सा मेरो सनोना मरे लगाए गए दोना कि शूर गौर सा मेरो सनोना अरे चिंता भयव कंत पर बिधी बिधी परीता दुल बैठ्यू सभाँ खबर अशिपाई असिंधू पार से ना तब आई बैठ्यू कवाँ खबर अशिपाई शिंधू पार से ना तब आई पूछेशी सैचीव पूछेशी सैचीव पूछेशी सैचीव कहा गोव मैं सब खश्ते हमस्त कर रहा हूं जिन्हों सुराय सर्मता करें लोगे लोगे लोगेए जे उसुरा आशुर सब समय नाही नरे बान नरे के ही ले खेमाई को सजी उपैद गुरतीन जो प्रियभो लह भयाशु राज धर्म सनतीन करे भूई बे गही लाशु ए राज सभा के सजू बनो राजमंत्रियों मैं ये क्या देख रहा हूँ कि समुद्ध के तक पर वो दो तपसी बच्चे अपनी सेना सहित इस पार आख उचे है ये राजमंत्रियों मेरे राज को सभान लेवारे राजमंत्री आज मेरे जबहार में या दो जो हमों सुटिंग के लियाना पर इ लंका के बीरो रड़िद हीरो ए लंका के बीरो या रड़िद हीरो बोओ लो क्या राए तुम्हारी है राजमंत्री जी माराज बरी सागर के फार करा करके पूरी तैयारी है राजमंत्री जी माराज आप बतलाएए कि इस तरह क्या उपाय किया जाए भईया भिवी साड़ आपके बहुत भईया भिवी साड़ उससे छोते हैं आप भईया भिवी साड़ कुछ राह बतलाएए ताकि ये लंका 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 ही हो जाए मेरे भईया भिवी साड़ कुछ पोल कुछ सहारा बना कुछ करे तुझ जो पाले पूँछा हूँ मही बाता अमती अनुरूप कहाँ ही से ताता कि जो आपन चाहो कल्याना सुजा सुशु मती सुभगती सुभनाना सूपर नारी लिलार भणाई साजह चौठ के तंद किनाई सूपर नारी लिलार गशाई साजह चौठ के तंद किनाई आपको पंडित है आपको पंडित है ग्याता है ग्यानियों के भी जानी है आपको पंडित होना चाहिए कि आप जिन से बाइर करने की सोज रहे है वो साचाद परम्रम्भा परमेजुर है आपको पंडित है यह व्याता लंका में शकुषल तभी तग रह सकती है जब तक माता जानी की को आप प्रभु श्री राम को शौफ ना दे तुसका में तोज मादे आप भी शर्ण बस्मार भी शर्ण हो जाना है यह भी शर्ण है भी शर्ण बस्मार भी शर्ण हो जाओ अलकित है तंदे सहोगर का इस समय अगर हो का कोई तो अभी काच देता है तुसमन के आगे तु मुझे को अपमानित तु यह कराए रहा तु मुझे को क्या कर रहा है कार बना रहा है तुमी सर्ण नहीं भी या कि बारे बारे पदल आगर अभी ने कर रहा हूँ सुन भी शर्ण सुन भी शर्ण कुछ को बताता हूँ मैं मैं जाना मन्जूर मगर सीता देना मन्जूर नहीं तु घर वाला हो करके घर की आमरू उना रहा है तु रही जानता है मुझको मैं कान हूँ बीशार आभरू शद्रिस्टिस्ट्राकिया एंदीशार आभरू शद्रिस्ट्राकिया मिशिदेना भी विर नहीं हूँ बीशार कैसे वो निया तुने आगरा जो आपके समाना परम बीर है थर और दूसर उनका सद कर दिया है और शाथ शाथ नर के रूप में भगवान स्री विजुजी के आतार हो बसाथ चरन कही मा आगा हो राखव मोर जुलाद असीता दे हूँ राम कहूँ अहितना हो इस तुमारे हे भाईया आप मैं आप से बिनम्र निवेदन करता हूँ कि आप मैं असीता को वापत कर दिए आपका कुछ भी अहितनी होगा हम सीनों करेंगे वर्वान सी राव के पास और उनसे सवाया कर लेंगे क्यार कहा दूने कि उसकी सर्वागती हड़ा भाग यहां से जा वीजर्ड शुन्द हड़ का भाग में इनाज से यहां से जा अनियता बुना भाग आएगा भी शान अरे जो तू अभी नहीं मालेगा तो तुझे करा तिर लोगी सदा प्रक्वाजूंगा को पीजर्ड तू जा करके वोग तपसी बचों के भी शान तू जा के वोग तपसी बचों से जाके मिरता और मेरी गाज्जसे बिल्कुल हर जा भी शान जा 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 रहा से भी शान जा है लिकीन से चाहर ने प्रहारा, अनुजे कहें परदे बारें बारा अजी सर, तुझे में नहीं नहीं सकता, अपने राज में तो दिल्कुल हर्दा यहां से नहीं सर चला जा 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 नदे के सामने से अजी के शाै तुम आ पिटू सरी से भले हें ओहीं मारा, दाम भजे हितना के तुहारा आपने भले ही मुझे लात मार करके इस लंका नंगरी से निकाल दिया अब मैं भरवान प्रमु सिवी राम के चड़ों में मुर्दा शणना करकर बन करके रहना कहूंगा किराम सच संकल्प प्रभू सभाकाल बशतोरी मैं रगुबीर सरय अब जाओं दे हुजने खोरी अब मैं भग्मान प्रभू सिवी रगुबीर के शरण में जाओंगा और उसे बिन्दी करूँगा तो अब मुझे जरूर अपनी चड़ों में जगह देंगे इस तरह से दिभीशन रामादर की वोड चल देते हैं तो अच कही चलाब भीशन जब ही आयू हील भय सब तब ही साजु अवय क्या तुरत भवानी कर कल्याएं अखिल कहानी रामन जब ही दिभीशन जागा भया उप्धो दिनो तब ही अभागा चले उहर शीरगो नायक पाही करत मनो रथ पहु मन माही करत मनो रथ बहु मन माही सखी हो जाई चरन जल जाता सखी हो जाई सखी हो जाई चरन जल जाता अरुनम्रदुले से वक्ते शुख जाता जेपद परसी करीरी सिनारी संदक कानन पावनकारी संदक कानन पावनकारी संदक कानन पावनकारी भी चरन ये सुख के जारहे है कि जिन पायन की पाजुकन ररत रह मन लाई ते पज़ आज पिलों की हऊं कीन नैनन अब जाई कपिन विभी सन आवत देखा जाना कूर पूदूत दिशेखा कपिन विभी सन आवत देखा जाना कूर पूदूत दिशेखा साहिरा की कपिस पहिं आए समाचारे सबता ही सुनाए क्रभू कईये हनमान मुझे ऐसा कजीत हो रहा है कि लंके से यहां से कोई दूस आ रहा है अच्छा वै जो भी हो तुषे मेरे संबुख लाई हनमान लेकिन जानी नजाए निसाचर माया अकामे रूप के ही कारन आया यह माया वी राक्षत है यह काउन साथ कपट कब हम लोगों के साथ कर सकते हैं इसका नुमान नहीं तो फेद हमार लेन सख्यावा अला कि यह बांधि मोहियस भावा मेरे मनमस्त में तो प्रभू ऐसा भावा रहा है कि यह सख्याथ हम लोगों का फेद देने के लिए हम लोगों के पास आ रहा है इसको यहीं पर बांध लिया जाए तो सखा नीति तुमनीक भीचारी पममपन सरनागत भैहारी फिर सखा हरमान तुमारी है नीति और सोज प्रसंचनी है फिर भी हो सकता है वह हमारी सरन में आ रहा हो तो सरनागत कहूं जेसा जहीं निजय नहीं ते अनुमानी तेनर पावर पाप में ते नहीं बिलोक तिहानी वह है कोई निच्चर हो या मनुष जो भी हमारी सरन में आता है उचको हम अपनी सरन में ले लेते हैं जो भी मनुष मेरे सरन में आता है मैं उचे अपने साथ रखता हूं तो जा पैदुस्ट है दै स्वई होई मोरे सन मुख आव की स्वई वह है आने वाला कोई भी निचाचर हो या दुस्ट दुराचार हो मेरे उचे सम्मुख लेका राए भेद लेन पठवा दस शीसा तब हुनक चुभए हानी कफीसा अगर तसानमने उचे हमारा भेद लेने के लिए भेजा है तो भी इसमें हमारी कुछ हानी नहीं है अनुमान तो जग महु सखा निसा चर जेते हैं तो लचमन हनाई निमिश महुतेते हैं भगवान बुरी है हाँ तो लचमन जग महु सखा निसा चर जेते हैं लचमन हनाई निमिश महुतेते इस संसार में जितने भी निशाचर हैं उन्हें हमारे भ्राता रचमन पार देते हैं जो सभी ते आवासरे नाई ही रखियं ताहि साने की नाई जो भी मनुष निश्चर हमारी सरण में आता हैं हम उशे अपने प्राण की नाई रखती हैं तो भैभाजी जही आना हो हाशिका है क्रपाल केत अजय क्रपाल कहीं कभी चले अंकद हनू समेत ज़न्या क्रपुआ पर बोल्यों समय कत भत्तवर्चल भगवान की जय तो साथे नियुका आगे करीपान रखते ही जय करीपाल की जय तरहने हो हाशिका है हलो हलो हे प्रभू हे प्रभू हे प्रभू हे प्रभू नाज दशानन करमय भ्राता निश्चर कुटिल का परगय भ्राता हे प्रभू मैं निशाचर दशानन का भाई हूँ ये मेरा गुर्भाग है और मैं लंका नंगरी से आया हूँ दशानन ने मुझे लात मार करके लंका से बाहर कर दिया मैंने सिर्व उन्हें इतना समझाने की कोशिश की कि वह आप से बैर ना करें प्रभू से बैर करने में शंपूर्ड कुल सहितनात हो जाएगा लेकिन अलो लाल बाबू अफरेक्टर जहां का इन यह चंड आई स्टेज में शक्त निशाचर उसने मुझे लात मार करके घर से बाहर निकाल दिया अपित्व उसने मुझे लंका से बाहर भी निकाल दिया तो प्रभू मैं आपकी शरण में आया हूँ शरण चाहता हूँ प्रभू शरण चाहता हूँ जो निश चल है जो निरमल है वही जने मुझे को भाता है चालाक तरंज भी धूरत छली कब मेरे शम्मुक आता है यदि शरण मेरे वह आता है तो अपना बना कर रख्थू मैं अपने सम्नी से पिठलाऊंगा लचमड जयता समझूंगा मैं जयता है जयता है जो जो निरमल है निश कपट है वह यदम मुझे अदिप्रिया है और जो भी मनुष् निच्चार मेरी सवड़ में आता है, वह मुझे लचमड जैसे प्रिय होता है जी प्रभू, मैं आपके पास बहुत ही आज लेके आऊंगा यही सोचा कमें, आपको तीनों के नात है, संसार में कोई भी आपकी शरण में आता है आप उसको वापस नहीं बेशते, इसी उस देश से अब मेरा आपके जिवाई संसार में कोई नहीं है और आपके चलों में लाइकर भी आपकी भश्टी चलना जायता हूँ अब कहिए लंकेश मैं आपको अपनी तरण में जेता हूँ अब कहिए लंका में शब उसलतो हैं आपके घर, परिवार, निशब, प्रशान्न तो हैं प्रभू, लंका में शबी की पति मारी गई है एक नहीं, बे नहीं, पूरी लंका और लंका प्रभी के जो मंत्री गण है सभी राजा के सामने सागुर्स को हाथी कहते हैं और लंका का फिनास करवाने की सोचते हैं मेरे समझाने के बाजूद भी वे नहीं माने और मुझे राजा दवानन इतना ही कहने पर घंशे बाहर निकाल दिया तो मैं आपकी जर्ण में आगया अब तो मैं कुशन निते थरे भारे देखी राम पजे कमल तुहारे क्योंकि मैं आपके चर्ण में आ गया हूँ तो मैंनी सिसरे अची अत्रम सुभा हूँ सुभया के रहने कि मैं ही काऊँ तो मैं आपके चर्ण में आपके चर्ण में आए जी भी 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 बिश्ण मेरा भाग है अब होगया मैं जो मैं आपके पुखाद विन्डूबा तो तृमर कर पा रहा हूँ जाशद कर पा रहा हूँ कितनी सुन्दर जोड़ी है आपकी अधिफिशत हो रहा है मेरा मन गदगद हो रहा है दिविशन मैं आज से आपको अपनी शरण में देता हूँ और आज से आप मेरे बड़े बिराता हुए बोड़ी है जगा मुझर में कीजे हारा से भीचन कीजे तो जगा पिशका सविशा नाही अमूर जर से अमोग जग माही तो अश कही राम प्रक्ति लगते ही सारा हम असुमन प्रेस्टि नभ भाई अपारा आए विवीशन चलते हैं आश्रम की वड़ जी प्रभूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबू स्वास समीर प्रचंद अच्चारत बिभीशन राख्यों दीन हैं उराज अखंड जो संपची सिवरावन ही अदीन दिये तसमात स्वई संपदा बिभीशन ही सकुच दीन रगुरात सकुच दीन रगुरात कि अब क्या करना चाहिए कि महाराज जुद्र के पहले हमें किसी दूप को भेजना चाहिए कि सारे सभी मंत्रियों ने विचार दुमर्श किया और उसके बाद बाली नंदन अंगत को भेजने का निश्य किया गया अब इसके बाद अंगत रावन संबाद होगा कि अब आशांती बनाए रखें और उसके थोड़ी ही देरवाद आपको अंगत रावन संबाद दिखाए जाएगा धन्रवाद कि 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 क क क क झाल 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 ए राज मंत्री राज मंत्री जबसे वो हनुमान नाम का बंदर लंका में आग लगा गया तबसे राज मंत्री की महाराज तबसे मेरी लंका के जीतने फीर है बहाजूर है बरवान है सब एकदम संसावाता संसावाता इद्री लंका में हो गया नहीं नहीं परवाह ना करिये नगरवाजियों वो तपसी बच्चों को आपके सामने वह जसा करूंगा वह जसा की आज तक कोई के सालही किया होगा राज मंतरी भैद हरिये भैद हरिये मेरी रास भागे सची परो भैद हरो भैद हरो भैद हरो आज जान जान पराए है हम जो मुझा जोका हो सांती वाहने कि श्कानध मुझा कि जीया, जुआ है। जीया जोकली है वह जैसे दिए लग्ता करीजी कि फार करें था ही। तो यारत कर दो नोटान के हैं जीया, जुआ जो तो इस बाता जोड़ है। व करा आय चैनल के नहींुट बहुतायी थान साय गहात्य कार अघ्छ नाठी है शुक्रियाख हुआ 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 , हुआ शुक्रियाख ुआ हुआ किस बाद किस प्रकार उस निश्चर पदिटसकंधर से लडाई लडना चाहिए, इस सव योजन शमुत्र को किस भाई प्रकार से पार करेंगे, क्या, हम किशी तरह इस पर पुलतायार कर सकते हैं, कोई बिदी हो, तो बताईये शुक्रियों, अदूस पठाईये वालि तुमारा, महाबरभू, सरवाग देशार्व फुलाउ से संफन, महाबुति सागर, मेरा तो प्रचाहिए कहना है आपसे, कि बाई तरह यंगरी जी को सांदी गूट के रूट में भेजा जाए, तुम्हारी ये सोच तो अच्छे है, लेकिन वह स्वरगिया महाराज बाली के पुत्र हैं, उनको मैं अपना दूत पैशे बना कर देश सकता हूं, बहुत बुझाई तुम्हें का ताली तने खुधि बने गुन धामां, अलंका जाहूता आत्म मोतामां। बहुत बुझाई तुम्हें का ताहूं, परम्शतुर में जानते हूं। तुम्हें पिता के पुत्र हूं। तुम्हें लंका में जाहूं। और उज निश्चरपती दसकंदर के बरका, छलका, माया का सबभाथ रहसे जान का रहा हूं। ज़सी अध्यातु, मैं ज़स्टेशा आपके अध्याते इसार, यहतार मैं अवश्च करूगा जभू। अभी जा रहा हूं पुभू, अभी जा रहा हूं। जय स्मीरा, जय स्मीरा सधु अज्याद हर शीशु चरनबंदियां गजरूख्यों अश्वई गुल शागरे इस रामत पाजा पर करहूँ तो प्रभु प्रताप बुरु शाहजी अश्युकार अरन बाकुडा वाली सुख भूकार तो पुर पैठच लावन कर बेटा खेलच रहा सो हई बेटा तो पैठच जर्वन शल जेता खेलच रहा सो हई बेटा जो गले अपने गले अपनी तरुनाई जहीं अंगाज तो हूँ लासु आई जढ़ी पज़ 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 के ओ भूमी खावाई जढ़ी पज़ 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 के ओ भूमी खावाई निशिचर निकर एकी भट खारे जहत अंचरे नसके ही पुकारे जढ़ी पज़ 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 के ओवाई जढ़ी पज़ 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 पुकारे जढ़ी जढ़ी पज़ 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 हम हम जगानन के राजमंत्री है जो पिक्रों कर रहे हैं अपनी रगड़ा पर तो आप दादन के राजमंत्री है तो मैं भी अपना पर्चे आपको दे रहा हूं कि मैं कौन हूं मैं महाराज मर्यादा पुर्शोतम भगवार नाम का भेजा हुआ दूत बाल पुत्र अंगत हूं मैं आपके स्वाबी दसानन को क्योंकि उनके आप राजमंत्री है तो यह जो तुम्हारी पूरी सारी उल्टा लंका नगरी है तो मैं एक दूत के नाते दूत के कारण यह बताने आया हो कि हे दसानन तू हमारे श्री मर्यादा पुर्शोतम भगवान राम से मिताई कर ले कंधि कर ले इसी में तेरी भलाई है ते राजमंत्री जाकर के तुम बता देओ कि रामा दल से अंगत नाम का इस जोत आया हुआ है और आप से मिलना चाहता है महराज की जय हो जय हो जय हो मेरे राजमंत्री महराज बोई रामा दल से अश्या रामा दल से एक अंगत नाम का बंदर आया है वो अपने आपको राम का दूद बतलाता है और आपने मिलना चाहता है ठीक है राजमंत्री जीक है उस अंगत पर राजमंत्री की महराज मठी मंद आज मठी मंद नवन मठी हारे हारे ताया राजमंत्री की महराज मठी मंद आज क्या फ्रावा राज मंद आज मंद नबन मज दे मज हारे हारे का राज मंदी जी मराज वह मरकट नही महाख़त है जो उर्धा तक राज दुखारे का बेहतर है यहाँ राज मंदी मेरे बेहतर है यहाँ अरे कारे शागत है आज जर से उसे पुलाए हम राज मंदी मेरे इस योधा को तो सलसे जी गेर अगी से हम दो आए यहाँ अब राज पूसेगी राज मंदी अब राज पूसेगी बात नहीं तो इस इस इक में मुझकों प्यथा नहीं राज मंदी वह तो अप्यास का राज मंदी वह तो अप्यास का की का सामरी गाया अगर मरक्तारे ने राज मंदी वह तो अगल नाम पानर को आजार पूर्मक लिवा करते और मेरे पाफ लाई बेवाद जाओ पुर्सियत भेजो भाई जो पुर्सियत भेजो भाई यो आजाद इस भेजो ने लाओ भले प्रकार तो प्यार पाल ने आ कहा चलिए पाल कुमार चलिए हाँ राजमंत्री गीमाराज लिवालाए गीमाराज बालिपुत्र यंकदर शागमार फिर्जुपा है लंका के लेला आते महराज तसाना जय संकर की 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 तो कौन है और कहां से आया है मैं मैं तो लामादन से आया हूँ लामादन से आया हूँ और मर्यादा पुर्सोतम भगवान त्री राम का दूस हूँ उनका सेवक हूँ और बालिपुत्र बालिपुत्र अन्द मेरा नाम है। अश्या आये बढ़ा जी अंदद नाम है आपका हाँ आप उस तपसी बच्चे के दूद है हाँ हाँ बैठिये बैठिये क्या तू ही अंदद क्या अंदद है क्या तू ही बास की ज्वाला है क्या तू ही बास की ज्वाला है क्या तू ही वाली का और बेता है क्या तू ही वाली का दात है क्या तू ही तू ही वाली का गहा तक है और तेरा कल्म है अंदद तो होगा आज अकाज नहीं तपसी का गूते अले कहाने में आती है तुझको राज नहीं क्या तू ही वाली का गूते कहाने में आती है तुझको राज नहीं जिसने संहरा भाली माद का उसका ही तू दा अंगद जो आपके आपके प्रिटा का मित्र है उसकी बाद आपके प्रिगाद के विश्वास नहीं होगा अंगज मैं खूजानता हूँ आपके लंका नंगरी में ये राजनीक और ज्यान की बात सुनने नहीं आया मुझे क्या करना है उझे क्या नहीं करना तुम मेरे पिता बान के बहुत प्रम मित्र है इसलिए हमारे पिता मुझे लाकपर में छेटे में पताया करते थे कि लंका का राजा दसाजान मेरा बहुत बड़ा मित्र है तो उसी मित्रता के कारण हमारे मर्यादा प्रताव का वार करें हमें आपको सनने के लिए कुछ ज्यान की बात करने के लिए बेजा है तो सुनिये कि राजा धिराज है महाराज राजा धिराज है महाराज और मैं सुत राम रगबर का हूँ और यो राज देश किसे किन नाता सुत बाल रादेवान अर्वान नाता बाल रादेवान के अने यो रादेपा हूं योड़ शायम लें न रहा हां का उत्र बाल रादेवान के बाल chat ज़ाल ज़र झार ज़र ज़्क किन नाता राजा बाली उसनी बालस है ज़िए है दोज पिता के मित्रे आप इसके कारल मिलने आया हो अब आप कहता है नदग आपके आपके कारल मिलने आया हो अब इस उन्ती नाज नज सबहा में जो तुमारी लंतार की उरुटी नित है इस उल्पी लाज सभावे में कुछ सीथी समझाने आया हूँ अश्या अंगज तो मुझे बुद्धी बताने आया है क्या कावाली कहा कावाली कैसा वाली मैं उसको रही पहचानता क्या कावाली था तो लेओं हमारे पिता गाली इनके मिस्थ है और यह नहीं जाने कावाली कहा कावाली कहा रहता था गाली कावाली यह भी बताया दे रहा हूँ कि कावाली इस समय बाली को भूल गए इस समय बाली को भूल गए दसालाल कारण सगपुरी अवस्ता थी बाली को भूले है इस समय बाली को भूले हो गाला पूले हो इस समय बाली को भूले हो ठाहि हो तू प्यरेगार के उठने वाला ये दसागर ये लंग के एक सुर्ड आजए अगर उससे बाद कर रहा है अरे एक उठने वाले को नहीं देखा, जो पेर में उठलता है, जुठता है, उसको नहीं देखा, आप कि सारी लंका, सोले जी लंका, चला के ठाक नहीं, अरे शुरू सुने, मेरे स्नलाथी भाई को, मेरे स्नलाथी भाई, बा Pat, वाले को, मेरा भैसे उसको तूंग वहिलां के सब बनाते हूं अच्छा तो सुनिये मा इनके बता चुका हूं हम लोग इनके स्क्रीब इनके सर्वे करते चली आ रही है वारी वादरी सेरा रीश पंदरों के दर के साथ आई इनको नहीं चानते हैं किया कहां सायद तुम्राम को भूल गए सायद तुम्राम को भूल गए या पिछली तफा और कह दू और ले जाओ ध्यान जनक पुर्वे सायद तुम्राम को भूल गए तुम्राम को भूल गए तुम्राम को भूल गए को भूल सायद आगा अंगज़ पारी के वच्चे तुम्हे ज्यान केता है एक नेरी सत है अगर वह सत आपको मंजूर है तो ठीक है अंगज़ आप जैसा कहें वैसा होगा अगर वह सत मंजूर हो तो कहो मैं काउं अंगज़ अगर सान सान चाहते हैं अंगज़ अगर सान सने चाहते हैं तो सोईकार करो इन सर्थों की अंगज़ अगर आपको अगर जो हनुनमान नाम का बंदर हैं अंगज़ वह जो हनिमान नाम का बंदर हैं उसको मेरी सेवा ने भेज़ो अगर शुरू तोर सेथ समुझ रगा अंगर आपको इन सके लंकाने कोई अच्छा तो आप मुझे और हर्मान को हम आपके करना अर्फार अब के लंगा में रह करके जो आप सहें वह कार हम करें हम अपने मर्याधा पुर्षोतम भवार नाम प्रीराम का कार ना करें और लंगा पती दसानद का राजा भेश बन गाने करें अगर आप मुझे सांज की लिए कह रहे हैं कि है जसानल भगवान से सांज करिए तो मैं भी मेरी सथ अगर अंगर आपको मन्जूर है तो आपकी ही भीवाद मुझे मन्जूर है याली आपका कहना है कि मुझे सेनापती चाहिए मुझे जो है क्योंकि आपके लंका नगरी में कोई भी पुद्धिवार कोई भी तेशस्थ भी सेनापती मुझे लज़र नहीं है सुनिये तो सुनिये पहले मेरी बास सुनिये सेनापती चाहिए आपको तो सुनिये सेनापती अगर चाहिए हो तो नामा जल में भाजिल है अब सेनापती चाहिए सेनापती अगर चाहिए हो तो नामा जल में भाजिल है और दो जार नहीं दो जार नहीं सेको रोहा सेनापती पनले काफिल है अंगर मालिक देला नावालिक है नारी का दुखने सेता है उसके जुख से भाई उसका हर लोक्त दुखी बना रहता है अंगर अच्छा जो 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 समय मु bri दाजर है अच्छा है अंगर श्रिय की दाजर गार जिस जार मुएंद में भूले है चाहत बर है उस अभड़ का अंगर आपा है उसका के गणर दुखा है जो मैं कहता हुश्रों भुल रहा हुश्रों कहिए क्या कहना चाहता हुश्रों कि तुम्हारी तो यह लंका नगरी चोर है चोर और कान सा चोर चोर कर इस प्रकार के होते हैं तो तुम उन चोरों में हो ढूर्य जादा जीक हो मत चिला हो मत ये बाल पुत्राणबर आपके चीग हो चिलाने से सभी नहीं करेगा मेरी पहले पहले आपको पोस्ते हैं मा चुब रहता हूँ मेरा वक्षा मैं बोलूगा आप चुब रहेगे हाँ ध्यां ने साधू का तुम भैस बना अर्मस से मर्दाविली से तो सह जोरी से लाते साधू का तुम भैस बना हर लाए नार को चोरी से साधू का तुम भैस बना हर लाए नार को चोरी से सारे तुमारी सब होती हर कर लाते सह जोरी से तब तुम भैस बना जाता की तुम भैस बना जाता का राचार सानल है यदि शगत जरनी मासीता को सह जोरी से हमारे सर्फुरां से युद्र करके माजान की को लंका में भार करके लाए होते तुम्हारी मतंगली चोर चोर बार बार तुम चोर कह रहा है मैं लाल हूँ मैं मैं और उपी लाँ मुझे पे इतनी बिज्या है कि तुम बादर मेरे सामें खाए तुझ को एकाद नहीं, एंगन, तुझ को एकाद नहीं, मैं ताल जीत कहराता हूँ, अंगन, जिसके काटेगा, मंतर नहीं, वह भुजन नहीं, पिस्वाला हुम्हाच्छा, चुने, तुम्हारे काटने से, तुम्हाच्छा कुगे विस्वाले हो, सुने, सुने, जुख कह रहे थे, कि जब हम बोलेगे, आप नहीं, बोलेगे, हम नहीं बोलगे, ढोलीय। हाद, ए अंदय, मैं चुझे बताता हू운, बता क्ये ब? ता दो हम बहुत हम आचानी हाँ से, उरी हज दह दिए। हम पार दे हुर्ण दना पार के दे के लिए। है यह था बुरा फल पाएगा अच्छा फिर तुम जुमा चाहएगा तो सीधा यह मलद पठाएगा अज़द मंज्यों जा इसे पकड़ के पठादो एसे ना पुद्यों है अज़ देखो मैं आप से दूर से बात कर रहा हूं मैं आपके शरीर में हाथ नहीं जच किया ये जीड जीगा जंग निम्मकरिये दसाल ना अच्छा बूल बूल आगो तुम चाहिना चाहते हो अज़े मारना चाहते हो आगा चुजुवा चलाएगा ए आजमाचु इसे रसी से बज़ानो आग पुजानी बना करके आग रोहें के चरी उसमे दिलवादो आग उस चरीयों से ये बाना लंगा शाये दिलवादेगा अच्छा तो मुझे बादला चाहते हो तो भेजो भीरो को तुहारे लंका नगरी में इतने अगे फीर यह दा हो तो भेजो जया समय सुने अगाद मर्यादा के हीतर बात कर अगाद मर्यादा के हीतर बात कर अगाद अधिकार नगर बढ़ाने का अंगद बखवाली तेरा नाम नहीं अंगद से रहे हो कर समझाने का अंगद सुन मैं जो कह रहे हैं क्यों सच्छ ताम हूँ सकसिताय तारी तो फिर ही राम सीताम है क्यों स्रीराम तुम्हारी लंका नगरी कोई बिल्दीर हो राजमंदी मुझे मारने की तो पहुत दूर की बात है मेरा यह अंगता पर कोई उफाने की जिलादे तो फिरही राम सीताम हारी राम और सीता चले जाएंगे और मैं हमेशा के लिए हार करके आपके लंका नगरी में आपका अनुचर बढ़ा होगा आपके लिए जाओ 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 तो कोण के नहीं में खानाज सम जो धा उत्थे जिसाई अश्या अज़ा आप तो ने क्या कहा तूने क्या कहा तूने वेगा मेरे घंदादर कि उसे दाना यह अज़ा उचाने को तहुत मुश्किन की बात है मगर पहरे उसका घिर नहीं दा गी महलाज अच्छा आइसी बात है अगर तो मेरे लार घंदाद बेशिकर नहीं तू यह लग को सर यह लग का पती अंगज क्या पूरे करें पहर को उखाद पर के पासार को में दूंगा वेटा मेरा नाम रावड है काफी बाई करें सकल ही आहारे अउठा आप कपी के पर जारे अर्यों कहत चरन कहबाली कुमारा अम्मा में पद गहें न सोर उभारा लंका का इतला बड़ा प्रताफी राजा लेक दूत के पहर पकर महा को हसी नराम चरन सथ जाई का सुनत से फिरा मने की सकुचाई जाईए दसाला ये सक आप जाईए आप तुम्हारी हमारी पुरी वार्टा आप नहीं होगी जो तुम्हारी हांपे जा रहा हो लेकिनो जाए जाए बतार नहीं तुम्हार अर्जट है तेरा अर्जट है जाए आई आए अंगल चाई मेरी शीरंती है जा कहने लाओ तो शीवत्चों से आट बढ़नी समानी पंदित श्री लक्ष्मी टिवारी जी बल्लार आपकी तरफ से अंगद रावन संभाद के बाद लचमन सक्षी का प्रशंग होगा जिसमें जुद्ध सुरू हो जुगा है भगवान और रावन के बीच और उसके बाद अंगद जाते हैं भगवान के पास सारे समझार लंका के बताते हैं और उसके बाद युद्धिकी तयारी होती है जेप्रम्यों को मैं आपका जात अंगद लंका से वापस आ चुका है अंगद कहें तरभू तुमने लंका में उस दसकंदर के बलकार माया का और चलकार किजी भारी से परजय किया चो मुझे बता हुआ अवस्त प्रभू मैं यहां से आपके कहले के अनसार आपके कफना अनसार मैं लंका नंगरी में पहुंचा अच्छा और तसालन जहां राजा के लंडा का राजा दसानन जहां उसका दर्वार लगा था रभू मैं वहां गया उन्होंने मुने उझे एक उच्छ आसन दे करके पैजाया और पूजा कहिए तुम कावन हो कहां से आए हो तो मैंने सारा पर्चत हूँ रावन को बताया तो उसने कहा यह अग्राज तुम यहां कि लिए आया है तो मैंने उससे बताया कि मैं आपको कुछ राजनीत की बात बताने आया हूँ अच्छा और मेरा ये पहना है कि आपो हमारे मर्यादा सीतम मर्यादा पुसोतम भगवार राव से संधी करने तो बहुत अच्छा होगा तो लेकिन प्रभू वो सख वो मूर्ख आपसे संध करने के लिए तैयार नहीं है तो वह ये दशकंदर क्या कह रहा था वो कह रहा था कि मैं संध नहीं करूंगा शीदा वो वापस नहीं भेजूंगा अच्छा वो सबसी बालक मुझे से आखर के युद्ध करें जो युद्ध भैस्टल में विजाई होगा वही फैस्लाम आना जाएगा तो युद्ध भैस वो संध करने के लिए तैयार नहीं है प्रभू तैयार नहीं है अच्छा तो लंका पति रावाण शंदे नहीं करना चाहता है नहीं प्रभू संध करने के लिए तैयार नहीं है वै युद्ध चाहता है युद्ध चाहता है प्रभू युद्ध चाहता है तो हे अंगर अब युद्ध की तैयारिया करो जैसी अग्याप्रभू तो अंगद द्वारा जब शुना तिलंका का सब हाल अब बोल उठे सुक्रिव से सीता पति रतकाल किलाचार हो गया रघुबंसी रघुपुल का गौरो रखना है मदमत हुआ है लंका पती इसका फल उसको चबिला है किलाचार जब शुना पती रखना है अब तो शंधाच होना ही है इस राज हो अब लोक नहीं तक तालंका मेरा रसोना ही किलाचार जब शुना पती रखना है लाज मंदी पराई लंका में उत्ति शुरू है लंका में एक जुरू है साउधान रहिए तु बैठे बैठे बोर रहा महाराद क्या सीखा है तुमने मंद्री है मंद्री सुन लंका में एक जुरू है और घंधामरी जो रहा है अब क्या उपाय किया जाए एक हन्मान ना मकावन नाया ते सारी लंका जला गेना राज मंद्री ये तुम्हारी हमारी आपस की बात है राजा का सलागीर मंद्री ही होता है एक हन्मान नामका मंद्र आपस की बात है अजूसे अंगज नामका बानल पूरे लंका के योधा राज मंद्री जला गवर करिए पूरे लंका के योधा और मेरा बेजा घंडा गवर करिए उसका पहल ना हिला सके राज मंद्री ये क्या होने आला है क्या जगत जन्नी हमें क्या ये रहस इस दखाने के उपर डाल दिया बोलिये ब्याजी तो पाई तुम्मे घंडाद सुनी स्रावले यसी गढ़े पूनी छे का राज मंद्री ये महराच मेरे बेजे मेरे बेजे घंडाद को जा करके जल्दी बुला करके और मेरे पास स्रीख लाए घंडाद पादी ये बादी सेना का बिधां से काना बहुत जरीरी है जाए युमाराच युमाराच आपको महराच रावन ने याद किया है हमें इस घंडाद को हमारे पिता दसकंदर ने याद किया है आओ राज मंद्री चलते हैं क्या समाचार पिता दी जाए संकर की जाए संकर की बेजा घंडाद कहिए जाए संकर की बेजा घंडाद आईये आईये मैं बता रहा हूं कहिए पिता स्री मेरे पुत्र आप इस बेजे घंडाद को क्यों याद किया है हाँ बेता घंडाद बताता हूं हाँ बताईये पिता स्री क्या मात है लंका में बानिरी सेना बहुत आचाई को फैरा दिया अच्छा आउ दो तफ्षी बच्चे बिखारी छोटे तफ्षी ने लंका में चभाई कर दिया है अच्छा पिता स्री हाँ मेरे इमेदे घंडाद तो आप जा करके उज़ छोगे तफ्षी को बनी बना करके और मेरे पास बोले तो बारी पासों से को प्रास देखि लहों मोरा करिहां बहुत कहां का खोलाओ है पिता स्री आप कहते हैं हाँ कहिए मेरे तो उन तपस्री जालगों को मैं मिल्क नूली गाजर की तरह चमा जाओंगा और उनकी पूरी पालनी सेला को एक तिलिके की तरह चर से उखार करके खत्म कर दूँगा पिता स्री आप मुझे आख्या दे मैं अवस्त जा रहा हूँ तपस्री बार्कों के पास स्यावास सिस्त बचन भरो सावास अपी तु सडेत यंक बैठा स्यावास मेरे बेटे घना दे हाँ पिता स्रीद तो ही मेरा एक सहारा है और मुझे पूर भी स्वास है रहे रहे हाँ पिता स्रीद कि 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 तो सफ़ता प्राप करेगा और उस शोटे तपसी को बंदी बना करके जरू लाएगा बेटा घनाद जाड़िये मेरा इहरा सिर्माद है जरू सफ़ता है तपसी ज़त्वर को बंदी बना करके लाएए आप सहे तो मैं तुन्हा रामा जलो एग स्वास में बंदी बना करके आप से कत्मों में रख दूगा लंका में सच मुझ पड़ी सकती इसमें घनाद योधा की थी लंका में सच मुझ पड़ी सकती इसमें घनाद योधा की थी वह सेना का संचालक था युए राजी सी की पड़ी दी जीता था इसने इंद्र लोको वह इंद्र जीत कहलाता था सब बेटों ने प्यारा बेटा रामड का समझा जाता था जानाद मेरे मेरे घनाद मुझ प्यात है कि इसमें का मेरे क्यों मेरा इंद्र जीत घनाद ही मेरी जन्दा का है और हर वक्त मेरा बेटा घनाद जीत रनेगा मेरे बेटे जाए और शेकर जाकर इस तस्वी को बन्नी बनाईए जानाद मेरे जानाद मेरे जानाद जानाद का मेरे जानाद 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 झाल झाल